मैं लाहोर हूँ, अभी मुझी किसी लिए बुढाया यहाँ पर? अच्छा, भगत आया था यहाँ पर जिन्दा रहकर भगत सिंग ने किया देश भक्ती से प्यार मौत को दुलहन बना पहना फासी के फंदे का हार जिन्हों ने देखा खुली आँखों से ख्वाब आजादी का सुलाया गया है उन दिवानों को हमेशा हमेशा के लिए यहाँ वह दौर ही कुछ और था जब वतन के खातिर अपने जान पर खेल जाया करते थे वह दौर ही कुछ और था पता है शहीद तो भगत सिंग और उसके साथी हुए थे पर वे यहां की धर्ती पर बो गए बीच जंगे आजादी का समय के साथ वह बीच रिक्ष का आकार लेनी लगा और हर तरफ दिखने लगी थी टोलिया आजादी के दिवानों की 1938 में एक मेधावी बालक आया था लाहौर में यहीं पास गुर्दासपूर में उनका जैन्म हुआ था और वह लाहौर में दाक्टरी पढ़ने आया था कई विश्विद्याले हैं यहां पर उनमें से एक विश्विद्याले किंग एड़ड मेडिकल कॉलेज है और उस विश्विद्याले में वह बालक पढ़ा और बड़ा डाक्टर बना यहां वह जिया उस संग्राम को उस स्वतंत्रता के आंदोलन को और उसने आजादी के पहले यहां और आजादी के बाद जो भी कारे हिंदुस्तान में जाकर किया उसकी निव तो यहीं पढ़ी थी मेरे पास मेरे भगत के लाहॉर में सांस है जब तलक ना रुकेंगे कदम चल पड़े हैं तो मन्जिल को पा जाएंगे जान प्यारी नहीं है वतन से हमें मरते मरते सभी को बता जाएंगे आए वतन आए वतन आए वतन आए वतन वो जवानी जो फूँ को जलाती नहीं वो वतन के लिए है रंग लाती नहीं दाग लेकर गुलामी का क्यूं हम जीए क्यूं हम जीए शोच कर रातों को नींदे आती नहीं सास है जब तलक ना रुकेंगे कदम चल पड़े हैं तो मंदिल को पा जाएंगे जान प्यारी नहीं है वतन से हमें मरते मरते सभी को बता जाएंगे आए वतन आए वतन आए वतन आए वतन खून से अपने सीचेंगे अपना जमन हमने तै कर लिया हमने ले ली कसम खून से अपने सीचेंगे हम ये जमन जान लेकर हतेली पे हम चल दिये हम चल दिये बांद कर सर पे निकले हैं हम ये कफन सांस है जब तनक ना रुकेंगे कदम चल पड़े हैं तो मन्जिल को पा जाएंगे जान प्यारी मही है वतन से हमें मरते मरते सभी को बता जाएंगे है मतरव है वतन है मतरव झाल